हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल dietandfitness में। मैं हूं आपकी होस्ट Dietitian Akansha। आज की video में हम देखने वाले हैं कि Oats खाने के हमारे शरीर को कौन से कौन से फ़ायदे होते हैं। तो दोस्तों, आजकल आपने देखा होगा कि Oats जो है, जिसे हम जई भी बोलते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो चुकी है। यानी कि बहुत ही ज़्यादा, ख़ास तौर पे अगर आप देखो तो जो लोग वेट लॉस करना चाहते हैं, वज़न कम करना चाहते हैं, वो लोगों में बहुत ही ज़्यादा ये कॉमन हो गया है Oats खाना। तो Oats जो होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी अनाज है, बहुत सारे पोषक तत्व इसके अंदर होते हैं और Oats जो होते हैं वो ग्लूटेन फ्री भी होते हैं। लेकिन आप बोलो कि जो स्टिकीनेस आता है, यानी कि थोड़े से जो चिपचिपाहट Oats को आती है, तो वो किस कारण आती है? क्योंकि वो एक साइन होता है कि ग्लूटेन युक्त पदार्थों का। लेकिन Oats को जो स्टिकीनेस आती है वो ग्लूटेन के जैसा ही एक सिमिलर प्रोटीन जो होता है एवेनिन नाम का, वो Oats के अंदर होता है, तो उसके कारण फिर उसे वो स्टिकीनेस आती है। लेकिन Oats जो होते हैं वो ग्लूटेन फ्री होते हैं। और दूसरी बात यह है कि Oats को खाने लायक बनाने के लिए बहुत ज़्यादा प्रोसेस भी करना पड़ता है। तो जो भी हम रोल्ड Oats या फिर इंस्टेंट Oats खाते हैं वो बहुत ही ज़्यादा प्रोसेस से गुजरते हैं, तो उस कारण भी उन्हें वो टेक्सचर आता है जो नरम नरम होता है। Oats के अंदर मैंगनीज़ है, फास्फोरस है, आयरन है, या फिर विटामिन्स की अगर हम बात करें तो विटामिन बी वन है, बी फाइव है, ऐसे कई सारे पोषक तत्व जो है, कई सारे विटामिन्स और मिनरल्स इसमें होते हैं। उसी के साथ साथ फाइबर का भी ये काफ़ी अच्छा स्रोत माना जाता है, क्योंकि इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में सॉल्युबल फाइबर होता है। और एक बहुत ज़रूरी पोषक तत्व इसके अंदर है जो कि बहुत कम लोगों को पता है, Oats एंटीऑक्सीडेंट से भी भरपूर होते हैं। और अगर हम देखें तो Oats बनाने में भी बहुत ही ज़्यादा आसान होते हैं, तो इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा कन्वीनियंट और बहुत ही ज़्यादा इजी ऑप्शन बन जाता है यहाँ पे। Oats के रेसिपीज़ की भी अगर हम बात करें तो बहुत सारे रेसिपीज़ Oats से बन जाते हैं, जैसे कि हम रेगुलर दूध के साथ Oats मिला के खाते हैं, यानी कि मीठे Oats आप बना सकते हो, या फिर Oats का उपमा बना सकते हो, इडली है, डोसा है, चीला है। अगर आपको केक बनाना पसंद है तो केक भी आप Oats का बना सकते हो, मफिन्स है या फिर जो कप केक्स बनते हैं, ऐसे कई सारे पदार्थ Oats से बन जाते हैं। और एक अच्छी बात यह है कि कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स का भी ये काफ़ी अच्छा स्रोत है, तो इसी के कारण ये बहुत ही अच्छा और हेल्दी रहता है हमारे शरीर के लिए। तो चलिए दोस्तों, आज की video में हम देखते हैं कि ऐसे कौन से कौन से फ़ायदे होते हैं Oats के हमारे शरीर को। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा video. Video शुरू करने से पहले मैं हमेशा की तरह आपको याद दिला दूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरी ऐसी जो नई नई वीडियोस आती रहती है वो सारी वीडियोस आप तक पहुंच जाएगी। सबसे पहला फ़ायदा है Oats का, जो कि है रक्तचाप यानी कि ब्लड प्रेशर को नियंत्रित रखने के लिए।
तो Oats जो होते हैं वो कई सारे एंटीऑक्सीडेंट्स और पॉलीफेनॉल्स जो होते हैं उनसे भरपूर होते हैं और Oats के अंदर जो एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं वो नाइट्रिक ऑक्साइड का प्रोडक्शन जो है वो अच्छा रखते हैं। नाइट्रिक ऑक्साइड जो होता है वो एक गैस का मॉलिक्यूल होता है जो कि हमारे जो ब्लड वेसल्स होते हैं, रक्त की जो हमारी धमनी होती है, उसे ये डायलेट करने के लिए ये मदद करते हैं और फिर उस कारण रक्त का जो प्रवाह होता है, जो ब्लड फ्लो होता है, वो अच्छा रखने के लिए ये काफ़ी मदद करता है। तो इस कारण फिर जिन जिन लोगों को उच्च रक्तचाप की समस्या है उन लोगों के लिए Oats का पर्याय यहाँ पे बहुत ही अच्छा हो हो जाता है। उसी के साथ इचिंग जैसे खुजली होती है कभी कभार या फिर इन्फ्लेमेशन होती है, जलन होती है, ऐसी समस्याओं के लिए भी ये काफ़ी अच्छा है क्योंकि इसमें कई मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। तो जिन जिन लोगों को ब्लड प्रेशर की समस्या है वो लोग अपने नाश्ते के लिए या फिर अपने स्नैक्स के लिए Oats का समावेश ज़रूर करें। दूसरा फ़ायदा है Oats का कि ये हमारे शरीर का कोलेस्टेरॉल जो है वो नियंत्रित करता है। Oats के अंदर बीटा ग्लूकैन नामक एक सोल्यूबल फाइबर पाया जाता है जो कि हमारे शरीर से जो बुरा कोलेस्टेरॉल है, एलडीएल कोलेस्ट्रॉल जिसे हम कहते हैं, उसे कम करने के लिए काफ़ी मदद करता है। उसी के साथ साथ ये हमारी रक्त की जो शर्करा होती है, ब्लड शुगर, उसे नियंत्रित करने के लिए भी काफ़ी मदद करता है। तो इस प्रकार से कोलेस्टेरॉल को नियंत्रित करने के साथ साथ जो Oats होते हैं वो हमारे हृदय के लिए भी अच्छे होते हैं क्योंकि यही जो बीटा ग्लूकैन नामक जो फाइबर होता है वो हमारे शरीर से कोलेस्टेरॉल रिच बाइल जो होता है उसे बाहर निकालने के लिए, एक्सक्रीट करने के लिए बहुत ही ज़्यादा मदद करता है और फिर उसके कारण हमारे शरीर से जो एलडीएल होता है वो कम हो जाता है, यानी कि उसकी जो मात्रा होती है वो कम करने के लिए ये काफ़ी मदद करता है, जो कि हमारे शरीर के लिए बुरा कोलेस्टेरॉल माना जाता है। तो उसी के साथ साथ हमारे जो पाचन के लिए गुड बैक्टीरिया होते हैं उनके प्रोडक्शन के लिए भी ये काफ़ी मदद करता है। और आपको पता होगा जब भी आप Oats खाते हो तो पेट भरने का एहसास भी आपको अच्छे से होता है क्योंकि इसमें अच्छी मात्रा में सॉल्युबल फाइबर होता है। ऊपर से ये इसके अंदर काफ़ी अच्छी मात्रा में कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स भी होते हैं जो कि ऊर्जा का सबसे अच्छा स्रोत है। तो उसके कारण फिर जब भी आप Oats खाते हो तो आपको फिर पेट भरने का एहसास होता है और लंबे समय तक भूख भी नहीं लगती है। हृदय के लिए Oats अच्छे होने का एक दूसरा कारण भी ये है कि शरीर का जो एलडीएल कोलेस्टेरॉल होता है, यानी कि बुरा कोलेस्ट्रॉल, उसका ऑक्सीडेशन जब भी होता है, यानी कि वो जब भी फ्री रेडिकल्स के साथ हमारे बाइंड होता है तो फिर उसके कारण बहुत सारे हृदय के जो प्रॉब्लम है वो हो जाते हैं। तो इसी के कारण जब भी आप Oats खाते हो और एलडीएल आपके शरीर का कम होता है तो फिर उसके कारण जो ऑक्सीडेशन होता है शरीर में एलडीएल का वो कम होता है और फिर वो हमारे हृदय के लिए अच्छा होता है। Oats का sevan अगर आप विटामिन सी युक्त किसी भी पदार्थ के साथ करते हो तो वो ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है क्योंकि विटामिन सी जो है वो एक एंटीऑक्सीडेंट है, तो फिर उसके कारण ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है और एलडीएल का जो ऑक्सीडेशन होता है उसे कम करने के लिए ये मदद करता है। Oats का अगला फ़ायदा जो है वो है हमारे रक्त की शर्करा यानी कि ब्लड शुगर को नियंत्रित करने के लिए। तो यहाँ पे भी जो बीटा ग्लूकैन नाम का सॉल्यूबल फाइबर है वो जब भी आप खाते हो या फिर जो भी हमारे पेट में जाता है तो थोड़ा सा जेल जैसा एक हैवी ये सब्सटेंस बना देता है पेट के अंदर। तो उसके कारण फिर जैसे मैंने बताया कि एक पेट भरने का जो एहसास होता है वो ज़्यादा होता है इससे, और फिर उसके कारण शरीर में ग्लूकोज अब्जॉर्प्शन जो होता है वो भी सही तरीके से होता है। तो इस प्रकार से जो लोगों को डायबिटीज़ की समस्या है या फिर शुगर की प्रॉब्लम है, ऐसे लोगों ने भी Oats का समावेश अपने आहार में करना चाहिए, क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स का एक अच्छा स्रोत है और इसमें फाइबर भी पाया जाता है। तो आपका जो वज़न होता है उसे नियंत्रित करने के लिए और ख़ास तौर पे जैसे मैंने अभी बताया कि हमारी जो ब्लड शुगर होती है उसे नियंत्रित करने के लिए ये मदद करता है। अगला फ़ायदा है Oats का हमारा वज़न कम करने के लिए। तो जैसे मैंने शुरुआत में भी कहा कि जिन जिन लोगों को वज़न कम करना है उनमें सबसे ज़्यादा पॉपुलर जो कुछ चीज़ है वो है Oats. Oats जो होते हैं वो कैलोरीज़ में कम होते हैं और फाइबर से भरपूर होते हैं, और जब भी आप आपके आहार में अच्छी मात्रा में फाइबर लेते हो तो आपके शरीर से जो अतिरिक्त चर्बी होती है, जो फैट होता है, उसे कम करने के लिए ये काफ़ी मदद करता है। तो इस कारण जिन जिन लोगों को वज़न कम करना है उनके लिए ये काफ़ी अच्छा पर्याय हो जाता है। यहाँ पे Oats का sevan आप कर सकते हो आपके नाश्ते में, या फिर Oats के जैसे मैंने रेसिपीज़ बताए अलग-अलग, वैसे अलग-अलग रेसिपीज़ बना के भी आप ले सकते हो। Oats का समावेश अगर आप आपके अच्छे से एक कोई Diet अगर जो भी आप फॉलो करते हो वेट लॉस के लिए, ऐसे Diet में आप Oats का समावेश करो तो आपका वज़न कम करने के लिए जो प्रोसेस होती है उसे ये थोड़ा स्पीड अप करेगा, यानी कि वज़न जल्दी कम करने के लिए ये ज़रूर मदद करेगा। वज़न कम करने के बाद अगर कॉन्स्टिपेशन या फिर कब्ज़ की समस्या जिन जिन लोग को होती है उनके लिए भी Oats काफ़ी अच्छे होते हैं। Oats की जो ब्रांड होती है, ऊपरी परत जो होती है Oats की, वो काफ़ी अच्छी होती है कब्ज़ की प्रॉब्लम को कम करने के लिए। उसी के साथ जैसे हमने अभी कहा कि इसमें फ़ाइबर भी काफ़ी अच्छी मात्रा में पाया जाता है, तो आप आपके आहार में जब अच्छी मात्रा में फ़ाइबर का समावेश करते हो तो कॉन्स्टिपेशन की समस्या दूर हो जाती है। इसीलिए Oats के साथ-साथ आप पानी का भी sevan अच्छी मात्रा में आपको करना है। अगर आप ऐसे एक अच्छा सा बैलेंस्ड Diet के साथ-साथ ये थोड़ी सी चीज़ें करते हो तो ये सारी जो छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स होती है वो कम करने के लिए काफ़ी मदद होती है। अगला फ़ायदा है Oats का तनाव को कम करने के लिए। तो अब आप बोलोगे कि तनाव को Oats कैसे कम करेंगे, लेकिन Oats जो होते हैं वो मैग्नीशियम से भी भरपूर होते हैं।
जो कि सेरोटोनिन जो हार्मोन होता है, यानी कि जो मूड ठीक करने वाला हार्मोन कहेंगे, हैप्पी हार्मोन जिसे हम कहेंगे, उस हार्मोन को बढ़ाने के लिए काफ़ी मदद करता है। तो इसी कारण फिर आपके दिमाग को शांत करने के लिए बहुत ज़्यादा जब भी स्ट्रेस होता है, तनाव आता है, तो उससे राहत पाने के लिए ये काफ़ी मदद करता है। उसी के साथ साथ अच्छी नींद आने के लिए भी ये काफ़ी मदद करता है। तो इसी के कारण अगर आपको बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस या फिर कोई ऐसी समस्या होती है तो आप आपके आहार में Oats ka sevan करके देख सकते हो अच्छी नींद लाने के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा ये प्रॉब्लम हो जाती है कि स्ट्रेस के कारण बहुत लोगों को नींद नहीं आती है, तो ऐसे समय पे लेने के लिए ये काफ़ी अच्छा पर्याय है। अगला फ़ायदा है हमारी त्वचा के लिए। तो बहुत सारे लोगों को ये भी सरप्राइज़ लगा होगा कि त्वचा के लिए Oats कैसे मदद करते हैं। सबसे पहले तो Oats के अंदर काफ़ी अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। जब भी आप कोई भी एंटीऑक्सीडेंट पदार्थ का सेवन करते हो तो वो आपकी त्वचा के लिए अच्छा होता है, क्योंकि फ्री रेडिकल्स की वजह से जो भी त्वचा का नुकसान होता है उसे कम करने के लिए ये मदद करता है। तो इसी कारण फिर Oats जो है वो हमारी त्वचा पे भी अच्छा असर डालते हैं। उसी के साथ साथ अगर खुल खुजली यानी कि इचिंग की प्रॉब्लम जब भी होती है या फिर जलन कभी कभार होती है, ऐसी समस्या यानी कि ऐसी स्किन प्रॉब्लम्स अगर आपको है तो ऐसी प्रॉब्लम्स के लिए ये काफ़ी अच्छा रहता है, क्योंकि Oats के अंदर के एंटीऑक्सीडेंट खुजली को भी कम करते हैं। अगर आपने देखा होगा तो आजकल बहुत सारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स में भी Oats का इस्तेमाल किया जाता है। तो खाने से ज़्यादा अगर आप ऊपर से लगाते हो तो फिर आपकी त्वचा पे उसका ज़्यादा अच्छा असर दिखेगा। त्वचा की रक्षा करने के साथ साथ कैंसर जैसे जो भयानक बीमारियां होती है उनसे भी ये हमारे शरीर की रक्षा करता है, क्योंकि इनमें अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। और एक फ़ायदा Oats का ये हो जाता है कि ऊर्जा का भी बहुत अच्छा स्रोत है। तो लो, जो लोग एक्सरसाइज करते हैं, जिम करते हैं, उनके लिए ये काफ़ी अच्छा पर्याय हो जाता है, क्योंकि ये जल्दी बन भी जाते हैं और कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स का अच्छा स्रोत है। तो इसी के कारण अगर आपको थकावट महसूस होती है या फिर बहुत ही ज़्यादा थकान जब भी होती है तो ऊर्जा पाने के लिए यानी कि एनर्जी पाने के लिए Oats काफ़ी अच्छा पर्याय हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आपको याद रखनी है कि जितना हो सके उतना प्लेन Oats जो होते हैं वो लेके आपको उसे बनाना है, ना कि जो इंस्टेंट आजकल Oats आते हैं, मसाला Oats जो आते हैं, उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में सोडियम पाया जाता है। तो उनका सेवन आप कभी-कभार कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा तौर पे आपको जितना हो सके उतना फ्रेश Oats लेने हैं। तो Oats के इतने सारे फ़ायदे होते हैं दोस्तों हमारे शरीर के लिए, तो इसीलिए आप आपके आहार में Oats ka sevan आपसे ज़रूर करें। फ़िलहाल के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये video पसंद आई है तो video को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ इस video को शेयर भी करें और अगर आपको कोई भी सवाल है तो वो सवाल भी आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हो। मैं अब आपसे मिलती हूँ अगले video में, तब तक के लिए गुड बाय।